साइबर सिटी Gurugram को लेकर एक तरफ बीजेपी सरकार विकास कार्यों का गुणगान भले ही जोरों शोरों से करती है, लेकिन कांग्रेस के द्वारा लगातार गुरुग्राम में विकास कार्य न होने पर विरोध किया जाता है। गुरुग्राम में विकास के मुद्दे, भ्रष्टाचार समेत तमाम मुद्दों पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पंकज डावर ने अपनी प्रतिक्रिया दी। We news से खास बातचीत में उन्होंने कहा कि गुरुग्राम को मिलेनियम साइबर सिटी और ना जाने किन किन नामों से जाना जाता है, लेकिन आज तक गुरुग्राम में बीजेपी सरकार ने कोई विकास कार्य नहीं किया है। उन्होंने विकास ही नहीं बल्कि भ्रष्टाचार को लेकर तमाम बातें कही। सुनिए क्या कुछ कहना है उनका।
Haryana की फाइनेंशियल कैपिटल यानी कि वित्तीय राजधानी Gurugram. Gurugram में विकास कार्य किस तेजी के साथ चल रहे हैं और कौन-कौन सी खामियां हैं, इन्हीं मुद्दों को लेकर हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पंकज डावर। उनसे जानेंगे कि आखिर यहाँ के जो मुद्दे हैं वो उनको किस तरीके से देखते हैं। पंकज जी, पहला सवाल मेरा यही कि गुरुग्राम में साइबर सिटी है ये, और यहाँ पर जो विकास के कार्य हैं किस तरीके से देखते हैं, क्या लगता है आपको कि काम किए जा रहे हैं या कुछ खामियां हैं जिन्हें पूर्ण किया जाना चाहिए?
सबसे पहले तो मैं आपके सभी दर्शकों को अभिवादन करता हूं और आने वाली 26 जनवरी की भी शुभकामनाएं देता हूं। जिस तरीके से आपने पूछा कि विकास, देखिए मैं आपसे एक बात बताऊं, जब से ये सरकार आई है विकास कार्य पूरे तरीके से ठप है। जो लोगों ने एक विश्वास के साथ इस सरकार को समर्थन दिया और अपने मत दिए, आज लोग अपने आप को ठगा सा महसूस कर रहे हैं। विकास नाम की धरातल पर कोई चीज़ नहीं है, सिर्फ हवा में विकास है। ऐसा कोई विकास हमारे शहर गुड़गांव में बिल्कुल भी ज़ीरो है, किसी तरह का कोई विकास यहाँ पर नहीं हुआ।
आपने कहा कि किसी तरह का कोई विकास यहाँ पर नहीं हुआ है। अगर मैं यही कहूँ कि अगर इस जगह पर आपकी सरकार होती तो आप ऐसे कौन से कार्य करते और किस पर आपका ज़्यादा फोकस होता?
देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताऊं, पिछले दिनों आपने जैसे कोरोना की लहर सभी ने देखी और अपनों को खोया, जिस तरीके से वो एक दर्द का मंजर था, तो ऊपर वाला ना करे कि कभी ऐसा दोबारा आए। सबसे ज़्यादा अगर आज हमारे गुड़गांव में ज़रूरत है तो वो स्वास्थ्य संबंधी सुविधाओं की है। गुड़गांव में कम से कम एम्स की तर्ज पे पाँच से छः सरकारी अस्पताल होने चाहिए, जिसमें सभी व्यक्तियों का एक समान रूप से इलाज हो गया, सारी फैसिलिटीज़ हो। सबसे बड़ा मुद्दा इलाज का है और स्वास्थ्य सेवाओं का है, और दूसरा शिक्षा का। आप देखिए गुड़गांव, अभी आपने ही बोला साइबर सिटी, साइबर सिटी, ग्लोबल सिटी, आप ना जाने मिलेनियम सिटी, कितने नाम है आज हमारे Gurugram के, लेकिन सुविधाओं के नाम पे शून्य। आप देखिए यहाँ कितनी यूनिवर्सिटीज़ है। तो सरकार को स्वास्थ्य सेवाओं के अलावा शिक्षण संस्थानों पर भी ध्यान देना चाहिए। यहाँ पे कम से कम दो या तीन पीछे डिफेंस यूनिवर्सिटी की मांग उठी थी और हमारे माननीय जो सांसद है उन्होंने कहा कि भाई डिफेंस यूनिवर्सिटी जल्द तैयार होगी, आज तक वो भी नहीं बनी। उसके अलावा और भी यूनिवर्सिटीज़ यहाँ पर कम से कम तीन या चार और यूनिवर्सिटीज़ हर हालत में बननी चाहिए ताकि लोगों को सुविधाएं प्राप्त हो। एक साइबर सिटी है तो वो साइबर सिटी कहलवाए, साइबर सिटी दिखनी भी चाहिए वो।
बिल्कुल, आपने कहा कि साइबर सिटी दिखनी चाहिए और कहीं ना कहीं एक आक्रोश के आपके जहन में जो जिस तरीके से है बीजेपी सरकार को लेकर। मैं अगला सवाल ये जानना चाहूँगी कि क्योंकि नगर निगम के चुनाव है, आप इसको किस तरीके से देखते हैं, क्योंकि मेयर का चुनाव भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्या लगता है आपको किस तरीके से दावेदारी होनी चाहिए?
देखिए, नगर निगम जहाँ तक संबंध है, नगर निगम एक छोटी सरकार का काम करती है। किसी भी ज़िले में जहाँ पर नगर निगम है वो एक छोटी सरकार है वहाँ की। और जिस तरीके से सरकार का सरकारी खजाना लूटने का काम अधिकारी और ये सारे मिलकर कर रहे हैं, ये बड़ा ही दयनीय है। आप देखिए, सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार अगर कहीं पर है तो वो हमारे निगम में है। सबसे पहले तो सरकार को अपने अधिकारियों को यहाँ से बदलना चाहिए। आप देखिए किस तरीके से एक तोड़ फोड़ दस्ता चल देता है। अरे जब बिल्डिंगें बन रही थी, मैं कह रहा हूँ कि तोड़ो, अवैध बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अवैध क्यों हो? अवैध के लिए सरकार का कोई भी आदमी नहीं चाहता अवैध हो, लेकिन जिस टाइम कोई भी बहुमंजिला इमारत बनती है, एक दिन में तो बनती नहीं है, दो दिन में नहीं बनती, उसको बनने में एक साल लगता है। अधिकारी पहले इंतज़ार करते कि इसका भाई पूरा नुकसान हो जाए, उसके बाद हम इसको तोड़ेंगे। अरे भाई, ऐसे अधिकारियों के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होना चाहिए जो उसमें दोषी है या जो तोड़ फोड़ की है। पैसों का लेन देन, आप, मैं आपके चैनल के माध्यम से ये चैलेंज के साथ कहता हूँ कि गुड़गांव के अंदर एक भी सरकारी महकमा, गुड़गांव के हरियाणा में जहाँ पर बिना पैसों के काम होता हो, आप मुझे बताओ, एक भी डिपार्टमेंट हो। आज आप तोड़ने जा रहे हो किसी बिल्डिंग को, आपने पीला पंजा चला दिया, हम देखते हैं पंद्रह दिन बाद वो बिल्डिंग फिर तैयार हो गई। अरे भाई, पंद्रह दिन में ऐसे उसने कौन से नक्शे पास करा लिए जो उसको दोबारा बना दिया गया आप लोगों ने। तो आप ये खुद समझिए, भ्रष्टाचार जो है चरम सीमा पर है। और भ्रष्ट सारे, मतलब मैं सारे तो हम देखो, हम सभी अधिकारियों को भ्रष्टाचारी नहीं कह सकते, लेकिन सरकार को भ्रष्टा जितने भी भ्रष्टाचार में लिप्त अधिकारी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करे और खासकर तोड़फोड़ दस्ते के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करनी चाहिए।
पंकज जी, आपने भ्रष्टाचार को लेकर बात कही कि जिस तरीके से भ्रष्टाचार अपनी चरम सीमा पार कर रहा है, तो जैसे कि आपने कहा कि अधिकारियों के द्वारा भ्रष्टाचार किया जा रहा है, ये समझा जाए कि सरकार की जो मुहिम है उनको अधिकारी पलीता लगा रहे हैं।
देखिए, सरकार का काम है योजनाएं बनाना, सबसे पहली बात, और ख़ासकर बीजेपी सरकार का अमल में नहीं लाना। योजना तो इनका तो बस नहीं चलता, ये तो चांद पे भी प्लॉटिंग कर दे। लेकिन आप देखिए जिस तरीके से आज सरकारी जो तंत्र है वो पूरे तरीके भ्रष्टाचार के गड्ढे में फंस चुका है, उसको निकालने की ज़रूरत है। सरकार, जहाँ तक मुख्यमंत्री का सवाल है, मुख्यमंत्री जी को हम पहले भी गुजारिश कर चुके हैं और आज दोबारा से गुजारिश करते, मुख्यमंत्री जी गुड़गांव में विशेष ध्यान रखिए। ये राजधानी, आप एक तरह से इसको राजधानी का दर्जा ही प्राप्त है। जिस तरीके से हिंदुस्तान में सबसे बड़ी अगर कोई एक कहते हैं ना ग्लोबल सिटी है तो वो गुड़गांव है। आप उसको देखिए, ये अधिकारियों को यहाँ पर चयन करने से पहले उनका बैकग्राउंड देखिए। और ख़ासकर मैं फिर वही रिपीट कर रहा हूँ, तोड़फोड़ दस, दस्तों पर आप नियंत्रण करें। जिस तरीके से बिल्डिंग ऐसे बन कैसे जाती है, पहले फिर आप तोड़ने जा रहे हो, तोड़ने के बाद फिर आप उसको बना रहे हो, सीलिंग कर रहे हो, मतलब एक पूरा ड्रामा जो है इन लोगों ने खाका तैयार कर रखा है, किस तरीके से लोगों को लूटना है। ये सरकार लूटने का काम कर रही है। आने वाला वक्त और आने वाला समय इन अधिकारियों को भी और इन सरकारों, इस जो सरकार है इनको भी सबक सिखाने का काम करेगी। जनता जागरूक है, आने वाला समय कांग्रेस का है।
पंकज जी, मेरा आपसे अगला सवाल ये कि इस बार डायरेक्ट मेयर के चुनाव होने हैं, इसको लेकर मैं जानना चाहूँगी कि आपकी तैयारी किस तरीके से है।
देखिए मैडम, मैं कांग्रेस का अनुशासित सिपाही हूँ। कांग्रेस पार्टी हमारी प्रदेश अध्यक्ष कुमारी शैलजा जी, कैप्टन अजय यादव जी, भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी, दीपेंद्र हुड्डा जी, सभी हमारे सीनियर नेता हैं। और जिस तरीके से पार्टी आदेश करेगी कि अगर चुनाव लड़ने के लिए पार्टी बोलेगी तो बिल्कुल सौ परसेंट चुनाव लड़ूंगा और भगवान की कृपा से और जनता के आशीर्वाद से हम चुनाव जीतेंगे भी। लेकिन मैं आपको साथ साथ कहना चाहता हूं कि हमारी कांग्रेस पार्टी में अनुशासित सिपाही है। मैं चैलेंज के साथ कहता हूं कि कोई भी हमारा कार्यकर्ता या कोई भी नेता कांग्रेस की टिकट नहीं मिलेगी तो वो चुनाव नहीं लड़ेगा, वो जिसको पार्टी देगी उसके साथ रहेगा। लेकिन इसके विपरीत भाजपा के सभी जितने भी इनके पार्षद चुने हुए, एक से भी आप ऑन कैमरा कहलवा दो कि भाई हमें बीजेपी टिकट नहीं देगी तो हम चुनाव नहीं लड़ेंगे। ये सभी सत्ता के लालची लोग हैं, सत्ता के लिए ये कुछ भी कर सकते हैं। तो इस बार लोगों को जागरूक होने की आवश्यकता है, वो सोच समझ के अपने मत का अधिकार करेंगे और आने वाला समय कांग्रेस का और लोग कांग्रेस के साथ है।
बिल्कुल, आपने जैसे तमाम बातें कही, मैं एक चीज़ और आपसे जानना चाहूँगी कि आखिर अगर कांग्रेस जब चुनाव लड़ेगी तो किन क्या मुद्दे होंगे कांग्रेस के? जैसे कि आपने विकास का एक पहले मुद्दे पे जब हमने डिस्कस करी थी, तो आपके द्वारा क्या-क्या मुद्दे उठाए जाएंगे, जनता के बीच रखे जाएंगे?
देखिए मैडम, मुद्दे एक ना जनता का एक मेन मुद्दा होता है, एक आम आदमी क्या मांगता है? रोटी, कपड़ा और मकान। इसके अलावा और कुछ नहीं चाहता वो सरकार से कि भाई उसकी रोटी चलती रहे, उसका व्यवसाय ठीक ठाक चले, एक गाड़ी है, रोड ठीक हो, हर चीज़ की सुविधा उसको उपलब्ध हो।
विकास तो शहर के अंदर आप देखिए ना, बरसातों में कितना ज़बरदस्त विकास है हमारे शहर में। पूरा Haryana एक तरफ, गुड़गांव का विकास एक तरफ। जब बारिश आती है तो विकास ऐसे बहता है ज़बरदस्त तरीके से, हर गली में विकास की नदी बह रही है। सबसे पहले हमें गुड़गांव का विकास करने के लिए इनकी रोड को, सीवर सिस्टम को और पानी की निकासी को, ये सबसे बड़ा मुद्दा है गुड़गांव के अंदर। आने वाले समय में हम आपको बताएंगे कि लोगों को लगेगा कि हम मिलेनियम सिटी और साइबर सिटी में रह रहे हैं, गुड़गांव का नक्शा ही बदल जाएगा, आप देखिएगा।
बिल्कुल, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। जिस तरीके से आपने सुना कि क्या कहना है कांग्रेस के जो वरिष्ठ नेता है पंकज डावर, लेकिन ये आने वाला वक्त ही बताएगा कि देखिए तमाम मुद्दे हैं गुड़गांव में, विकास का मुद्दा हो चाहे नगर निगम चुनाव का मुद्दा हो, तस्वीरें बिल्कुल साफ हो जाएंगी कुछ ही दिनों के बाद। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए we news.